Your Excellency, Prime Minister Boris Johnson, Distinguished Delegates, Media के हमारे साथ ही नमश्कार. सबसे पहले मैं प्रदानमंत्री Boris Johnson और उनके Delegation का भारत में हारदिक स्वागत करता हूँ. प्रदानमंत्री की रूप में भले ही है, उनकी पहली भारती आत्रा है, लेकिन एक पुराने मित्र के रूप में है, वे भारत को बहुत अच्छे से जानते हैं, समझते हैं. पिछले कई वर्षों से भारत और यूके के सबंधों को मजबुत करने में प्रदानमंत्री जॉन्सन की बहुत महत्पपुन भूमी का रही है. इस समय जब भारत अपनी आजादी का अम्रित महोत्सों मना रहा है, प्रदानमंत्री बहुरी जॉन्सन का यहां आना अपने आप में एक एतिहासिक पल है. और कल तो पूरे भारत ने देखा है कि आपने अपनी भारत यात्रा का सुभारम, सावर्मती आश्रम में महत्मा गांदी को स्रद्धा सुमन अर्पित करके किया. फ्रेंड, पिछले साल हमने दोनों देशों के बीच comprehensive strategic partnership की स्थापना की थी. और इस दसक में अपने समंधों को दिशार देने के लिए हमने एक महत्वा कांख्षी roadmap 2030 भी launch किया था. आज की हमारी बात्चीत में हमने इस roadmap में हुई प्रगती को review भी किया और आगा में समय के लिए कुछ लक्ष भी तैय किये. फ्री ट्रेड एग्रिमेंट की विशे पर दोनों देशों की teams काम कर रही है, बात्चीत में अच्छी प्रगती हो रही है और हमने इस साल के अंत तक FTA के समापन की दिशा में पूरा प्रयास करने का निर्णे लिया है, पिछले कुछ महनों में भारत ने UAE और आस्टेलिया के साथ फ्री ट्रेड एग्रिमेंट का समापन किया है, उसी गती, उसी कमिट्मेंट के साथ हम UK के साथ भी FTA पर आगे बढ़ना चाहेंगे, हमने रक्षा क्षेत्र में सहयोग बढ़ाने पर भी सहमती व्यक्ति की है, रक्षा क्षेत्र में मैनुफेक्शनिक, टेकनोलोजी, डिजाइन और डेव्लप्मेंट सभी छेत्रों में UK द्वारा आत्म निर्भर भारत के समर्थन का हम स्वागत करते हैं। Friends, भारत में चल रहे व्यापक रिभॉम्स, हमारे Infrastructure Modern National Plan और National Infrastructure Pipeline के बारे में भी हमने चर्चा की। हम UK की कंपनियों द्वारा भारत में बढ़ते निवेस का स्वागत करते हैं। और इसका एक उत्तम उधारण हमें कल गुजरात में हालोईल में देखने को मिला। UK में रहने वाले 1.6 मिलियन भारत की मुल्के लोग समाज और अर्थ विवस्ता के हर शेत्र में सकारात्मक योगदान कर रहे हैं। हमें उनकी उपलब्दियों पर गर्व है और इस जीवन्त सेत्र को हम और मजबूत करना चाहते हैं। इस दिशा में प्रधान मत्री जॉन्सन ने नीजी रूप से बहुत योगदान किया है। इसके लिए मैं उनका अभिनंदन करता हूँ। फ्रेंड्स हमने ग्लास्गो में आयोजीत कॉप 26 में लिए गये संकलपा को पूर्ण करने के लिए अपनी प्रतिबद्धता जताई। आज हमने अपने क्लाइबेट और एनर्जी पार्टनर्शिप को और अधिक गहन करने का निर्णे लिया। हम UK को भारत के National Hydrogen Mission में सामिल होने के लिए आमंत्रित करते हैं। और हमारे बीच Strategic Tech Dialog की स्थापना का मैं रदे से स्वागत करता हूँ। Friends, आज हमारे बीच Global Innovation Partnership के implementation, arrangements का समापन एक बहुत महत्पुन पहल साबित होगी। यह अन्य देशों के साथ हमारी विकास साजयदारी को और मजबूती प्रदान करेगा। इसके तहर तीसरे देशों में Made in India Innovations के transfer और scaling अप के लिए भारत और UK हंड्रेड मिलियन डॉलर तक को finance करेंगे। इनसे sustainable development goals की प्राप्ति में और climate change से निपटने के प्रयासों में भी बदत भलेगी। यह हमारे start-ups और MSME sector के नए markets तलाखने और अपने innovations को global करने में बहुत उप्योगी सिद्ध होगा। Friends, हमने क्षेत्रिय और वेश्विक स्थर पर हो रहे अनेक developments पर भी चर्चा की है। एक free, open, inclusive and rule-based order पर आधारित इंडो-pacific छेत्र बनाए रखने पर हमने जोड दिया। इंडो-pacific ocean initiative से जुड़ने के UK के निरने का भारत स्वागत करता है। हमने यूकरेन में तुरंत युद्ध विराम और समस्या के समाधान के लिए डायलोग और डिप्लोमसी पर बल दिया। हमने सभी देशों की खेत्री अखनता और संप्रभूता के सम्मान का महत्वभी दोहराया। हमने एक peaceful, stable और secure अफगानिस्तान और एक inclusive और representative government के लिए अपना समर्थन दोहराया। यह आवशक है कि अफगान भूमी का प्रयोग अन्य देशों में आतंगवाद फैनाने के लिए नहीं होना चाहिए। एक्सलेंसी, आपने हमेशा भारत और यूके के समंदों को मजबूत करने के लिए विशेश प्रयास किया है। इसके लिए हम आपका अभिनंदन करते हैं। एक बार फिर आपका और आपके प्रतिनिजी बंडल का भारत में हारदिक स्वागत है। बहुत बहुत धन्यवाद। धन्यवां जाल